नमस्कार दोस्तों मैं आपका मित्र डोक्टर सोक कुमार सर्मा आज आपसे एक वीडियो से एर कर रहा हूँ मुझे ये वीडियो मेरे किसी मित्र ने भेजा है और ये वीडियो मेरे मन को चुग गया दोस्तों ये वीडियो हमें ये बताता है कि हमारे माता-पिता का रिधै कितना विराट होता है हमें खुसी देने के लिए हमें बड़ा आदमी बड़ा अपसर बनाने के लिए अनेका नेक कठनाईया कितनी सहज़ता से सह जाते हैं वो लोग हमारे चेहरे पर खुशी देखने के लिए अपना सारा जीवन अभावों में भूख में गुजार देते हैं ये वीडियो देखकर मुझे मेरा बच्पन यादा गया हम सभी गरीब और मधंबर के विद्यारतियों को ये जरूर सोचना चाहिए कि हमारे माता-पिता कितनी मुश्किलों से, कितनी प्रेसानियों से, कितनी ऐसुईधाओं को सहन करके हमें पढ़ाते हैं, क्यारी करने के लिए हमें दिल्ली जैपुर भेजते हैं और फिर कहीं हमारी मेनत में हमारे समर्पण में कोई कमी रह जाए तो इन बुड़ी आत्माओं पर क्या गुजरती होगे इसलिए बाहर की चकाचोंद के बैकाओं में आने से पहले एक बार अपने पिताजी का चहरा और उनकी फटी वी बनियान जरूर याद करेना खुद बे खुद अंदर से एक आग उठेगी कुछ करने की कुछ पाने की देखिए दोस्तों ये वीडियो संगर्स हमारी जीवन में बहुत ज़्यादा रहे हैं लेकिन हमारी पढ़ाई को लेके हमारे बाबुजी ने कभी भी मतलब है कि कोई समझ होता नहीं किया उसके लिए उन्हें जो भी करना पड़ा एक समय ऐसा था कि रहने के लिए घर नहीं था तो फिर स्थिति एसी आई की कैसे रहा जाए बतलब कैसे क्या हुझे तो मां लोग चली गई मामा घर मां और दोनों छोटी बहन हम नहीं गए क्योंकि हमारी पढ़ाई थी पाच्वी कच्छा का में विध्यार थी था उस समय मुझे आज भी याद है कि एक आदमी के वो सहयोग के लिए लिया गया था और बाकी एट मैं पकड़ाता था था बाबुजी खुद कर नहीं लेते थे और फुद मिट्टी का गारा से बनाया घार है और खुद यह सब किये थे तो य लिए इसरे अनुभा है मैं इसे संघर्स इमांता हूं ईसको दुख नहीं ए यह संघर्स दुख और शमलर के यृइंवार के इस बप्रलार से की अलगी हो नहीं हो सके एसी प्रतिसत्फ खेट बिग चुके है और जब पहली बाइस लेक्ट नहीं वे तब उन्होंने कया का हाँ उन्होंने एक चीज कहा था मैं एंड यह चीज बाद में मैने जाहिर भी किया की इस भावना को तो उन्होंने का था कि हम गुले कि बाबु जी पैसा कहा से आएगा ह तो यह पूरी पढ़ाई जो है अपने पढ़ाई पर जियान दो धूप में चलना ओटो में चलना क्योंकि दूप में चलोगे तो थक जाओगे और पढ़ाई पर इसका बुरा प्रभाव कड़ेगा अरे तुम्हारे लिए तो हम अपनी किड्नी तक देज देंगे तो यह एक ऐसी बात थी जो मतलब है की इस तरह की भावना इतनी महान है की इस बावना के करना कभी भी मतलब अपनी पढ़ाई अपनी कमिटमेंट से पीछे नहीं है टेरी एक बार बताई आज अगर आपके पितार आपके सामने खड़े हो आप उन से क्या कहना चाहेंगे कि कि मेरे बाबुजी तो अभी मेरे गाओं में है और साइद अगर इस प्रोग्राम को वो देख रहे होंगे तो मैं उन से यही कहूंगा की मैरी सफलता सफलता से अलग आपके बेटे होने में मेरी सार्थ थकता है और बस इसी सार्थ थकता को जीवन भर महसूस करने की कि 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 कमार जी कभी सोचा था खहर है कि कि किसानी करते बाट के एक दिंबेटा इस ररकारी अफसर सबसे बड़े सरकारी फसर की गद्दी पर बैठे गे जो तुड़ जब से इसको पर हमें ख्याल आया तब से मैं ये सोचा यी आज की समच नहीं आपको पता था ये स्क्राइब आई इस क्या हुता ये पाता नहीं था लेक आफ सब्सक्राइब मेरी जी ला के उसको तो देखी थे कि अधिए बेटे से निकारे तुम नहीं कर पाओगे तुम कहां मैं मैंने तुमारा खर्चा पढ़ाई का उठाप होगा ना कैसे का दू कभी नहीं सोचा मेन ख़र्चा उठाने के लिए प्यार मेरे पास जमीन जमीन बसके देता है मेरे पीताजी के बाद अब वो जमीन में इसको दिता मरने के बात तो यह मेने सोचा कि मरने के बात यूँए ते वागिन कर यह ह sين मैं को के दियां वह है रहागा थुए बेटाउ और नहीं रहे गए गए तो बेटा का तो बेटा तिंग्रजीत बेटा कैसे हो आख खाने पने के ध्यान दिजिए आख तुमारी लिए गुड रोती बनाई है आख तेनिंग ये ज़्यादा खाना बिना का ध्यान दिजिए आख तुमारी लिए हम दुनन खजके राखे हैं रिस्ता प्वए हुआ है सब्सक्ति लौण सब्सक्क गुरोटी खाता आप से सारी देश के पिता ओख सीख ले एक मिसाल कायम की है और जी किस तरह से एक पिता अपने बेटे से यह ता कहता है कि मैंआ यह नहीं कहिंगे को अपने किड्नी बेच अपने मिसल कायम कि एक अपना सब कुछ प्राश कुर्वान कर बेटे को पढ़ाया खेद बेचे आजम की लाइफ की दर्फ से आपको सम्मानत की अदारा है कर दो कर दो कि पूर्पा अपक्रश को कर दो कर दो